बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो फैशन डिज़ाइनर्स, कैसे हैं? आज इस वीडियो में चार कली पेटीकोट की कटिंग करना बताएँगे। पेटीकोट की कटिंग हम आप लोगों को पेपर पे करके बताएँगे। फिर आप लोगों को पेटीकोट की तीन cutting paper pe करके हमें दिखाना है। इंस्टाग्राम पे पिक्चर्स शेयर करें हमारे साथ। Instagram link कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये हमने दो पेपर लिए हैं। इसकी length ten and half inch ली है, मतलब इसकी लेंथ साढ़े दस इंच ली है। विड्थ ली है इसकी थर्टी इंच, मतलब इसकी चौड़ाई तेरह इंच ली है। दोनों पेपर्स को बिल्कुल एक बराबर करना है। यहाँ से कली का मार्क लगाएंगे फोर इंच पे। देख सकते हैं ये फोर इंच पे मार्क लगाया है। दूसरी साइड से भी कली का फोर इंच पे मार्क लगाएंगे। पेटीकोट में दो कलियां आगे आएंगी और दो कलियां पीछे आएंगी। इन मार्कों को इस तरीके से मिला देना है। ये पेटीकोट की दो कलियां हो गई और ये दो कलियां हो गई। इसी मार्क पे कटिंग करेंगे। स्टिचिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो इंस्टाग्राम पे हमसे बात कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी आमना boutique के नाम से ही है। देख सकते हैं ये दो कलियां हो गई और ये दो कलियां हो गई। ये दो कलियां आगे की साइड आएंगी और दो कलियां पीछे की साइड आएंगी। इस तरीके से इन कलियों को रखना है। इस तरीके से रखने पे ये कलियां छोटी बड़ी आ रही हैं। अभी हमें इनकी सेटिंग करना है। इन कलियों को बिल्कुल एक बराबर करना है। इस तरीके से इंच टेप रखकर जो भी इसकी विड्थ है इसका हाफ कर देंगे, मार्क लगा देंगे। देख सकते हैं ये बिल्कुल इसकी सीधी साइड है, तो ये यहाँ से टेन एंड हाफ इंच आ रहा है। यहाँ से भी ये टेन एंड हाफ इंच आना चाहिए। टेन एंड हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। इन मार्कों को इस तरीके से मिला देंगे, इसका शेप देंगे। ये शेप हमारा इस तरीके से गोलाई में आएगा। ये जो हमने मार्क लगाया है इसी मार्क पे कटिंग करेंगे। कटिंग करने से पहले पेपर को बिल्कुल एक बराबर कर लें। दोनों कलियों का पेपर आगे पीछे नहीं होना चाहिए, वरना कली छोटी बड़ी हो जाएगी। अगर आप ये सिलाई का पूरा कोर्स करना चाहते हैं तो प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगी। कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं जो बिना प्रैक्टिस करे आ जाए। अब इस कली की भी हमें ऐसे ही सेटिंग कर लेना है। इस तरीके से इंची टेप को रखते हुए इसका हाफ करेंगे, मार्क लगाएंगे। ये इसकी स्ट्रेट साइड है, यहाँ से ये टेन एंड हाफ इंच आ रहा है और ये तिरछी वाली साइड है, यहाँ से टेन एंड हाफ इंच पे मार्क लगाएंगे। इस तरीके से मार्कों को मिला देंगे। इसका शेप गोलाई में देंगे जैसे हमने पहले दिया था। मार्क पे कटिंग कर देंगे। कटिंग करने से पहले पेपर को बिल्कुल एक बराबर कर लेना है, फिर इसकी कटिंग करना है।
अब इसकी चारों कलियों की सेटिंग तो हो गई है। इस तरीके से ये कलियाँ जॉइंट होंगी। एक कली का कपड़ा बिल्कुल सीधा रहेगा और एक कली तिरछे में आएगी, जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं। कली की सेटिंग करने के बाद ये बिल्कुल एक बराबर आ रही हैं, बिल्कुल भी छोटी बड़ी नहीं है। दो कलियाँ आगे की साइड आएँगी और दो कलियाँ पीछे की साइड आएँगी। पीछे की कलियाँ भी इसी तरीके से जॉइंट होंगी। अब हमने ये इसकी बेल्ट निकाली है। बेल्ट की विड्थ ली है थर्टी इंच, मतलब बेल्ट की चौड़ाई तेरह इंच ली है। बेल्ट की लेंथ ली है फाइव इंच, मतलब बेल्ट की लंबाई पाँच इंच ली है। पेटीकोट की कमर कितनी रहेगी उसका हिसाब समझा देती हूँ। इस तरीके से जॉइंट होने के बाद पेटीकोट की कमर सिक्स इंच रह जाएगी। इसकी आगे और पीछे की कमर मतलब पूरी गोलाई की कमर ट्वेल्व इंच आएगी। हाफ हाफ इंच सिलाई में जाएगा इस साइड से भी और इस साइड से भी। जैसे कि ये कली फोर इंच की आ रही है। दोनों साइड से हाफ हाफ इंच सिलाई में चला जाएगा तो ये कली थ्री इंच की रह जाएगी। ऐसे ही ये कली भी फोर इंच की है। सिलाई लगने के बाद ये थ्री इंच की रह जाएगी। सिलाई लगने के बाद कमर की पूरी गोलाई आएगी ट्वेल्व इंच। ये जो हमने बेल्ट ली है इसी नाप के अकॉर्डिंग ली है। बेल्ट की फिक्स लंबाई ट्वेल्व इंच है। वन इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। हाफ इंच कपड़ा सिलाई में चला जाएगा दोनों साइड से। इस तरीके से फोल्ड होने के बाद ये हाफ हाफ इंच कपड़ा सिलाई में चला जाएगा तो फिक्स बेल्ट रह जाएगी सिक्स इंच की। कमर की पूरी गोलाई ट्वेल्व इंच आ जाएगी। इस तरीके से ये बेल्ट आएगी। बेल्ट को इस तरीके से विड्थ वाइज एक बार फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद बेल्ट की length two and half inch आ रही है। देख सकते हैं ढाई इंच बेल्ट की लेंथ आ रही है। यहाँ से हाफ इंच कपड़ा सिलाई में चला जाएगा तो ये बेल्ट टू इंच की रह जाएगी। इसकी टोटल लेंथ कितनी है वो बता देती हूँ। इस तरीके से बेल्ट के ऊपर कली को हाफ इंच चढ़ाकर रख देंगे, क्योंकि हाफ इंच कपड़ा सिलाई में चला जाएगा और नीचे से भी हाफ इंच कपड़ा सिलाई में चला जाएगा। इसकी लेंथ अभी आ रही है twelve and half inch. Stitching के बाद इसकी लेंथ इलेवन एंड हाफ इंच रह जाएगी। हाफ इंच ऊपर की साइड सिलाई में जाएगा और हाफ इंच नीचे की साइड सिलाई में जाएगा, तो इसकी full length eleven and half inch रह जाएगी।
इसकी तीन कटिंग करके आप लोगों को हमें इंस्टाग्राम पे दिखाना है। हमारे साथ कटिंग की पिक्चर्स शेयर करना है। तीन कटिंग करने से कोई भी चीज़ भूलेंगे नहीं, लंबे टाइम तक याद रहेगी। नेक्स्ट वीडियो में petticoat ki cutting कपड़े पे करना बताएँगे। फिर उससे नेक्स्ट वीडियो में पेटीकोट की स्टिचिंग बताएँगे। आप घंटों का काम मिनटों में करने लगेंगे अगर रोज़ थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे। दिन में कोई एक ऐसा टाइम बना लीजिए जिसमें सिलाई सीखना ही सीखना है। फैशन डिज़ाइनर्स अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।